Hello everyone, hi, good morning, good afternoon, good evening. कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी तीन चीज़ें जिनके लिए, तीन में से दो चीज़ें तो ऐसी हैं जिनके लिए मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग गाइडेंस आ रही है। मैंने काफ़ी इग्नोर भी किया बट फिर भी जो पॉजिटिव एनर्जीज़ हैं वो बार बार मेरे दिमाग में आप लोगों को लेके कुछ मतलब जैसे गाइडेंस दे रही हैं कि मैं इसे शेयर करूँ। हालांकि मैं काफ़ी दिनों से इग्नोर कर रही हूँ, मैं नहीं बना रही चैनल मैसेजेस, नहीं शेयर कर रही। पिछले दिनों मुझे यूनियन यूनियन के बहुत साइन मिले एंड जो मेरे क्लोज़ मतलब जो काफ़ी करीबी हैं मेरे, जिन्होंने मुझसे काफ़ी कुछ सीखा है, उनके यूनियन हुए, उनके पर्सन जो उनको छोड़ के गए हुए थे लंबे समय से वापस आए। तो मुझे साइन भी मिल रहे थे बट स्टिल मैंने नहीं शेयर किया because किसी भी जगह से ज़रूरत से ज़्यादा अटैच नहीं होना है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा अटैचमेंट जो है वो दुखी देती है। आफ्टर my awakening परमात्मा ने इस जगह से जोड़ा, लेकिन मुझे इस चीज़ के बारे में पूरी अवेयरनेस है कि यहाँ से भी बहुत ज़्यादा अटैच नहीं रहना, एकदम ऐसे रहना है आराम से बैलेंस होके। तो इस साल तो मुझे बड़ी सारी बातें काफ़ी क्लियर हो रही हैं 2022 में। तो मैं अब धीरे धीरे जो है यहाँ से थोड़ी सी एनर्जी अपनी शिफ्ट करके, या फिर ये कह लो कि परमात्मा ही मुझे दिखा रहे हैं यूनिवर्स की, अब तुम्हें तुम्हारी एनर्जी, ध्यान, प्रायोरिटीज़, मतलब वो मुझे दिखा रहे हैं कि अब किस तरफ तुम्हें मुड़ना है, किस तरफ तुम्हारी ज़्यादा ज़रूरत है। जब मैं यहाँ इस प्लेटफॉर्म से जुड़ी थी उस वक्त यूनिवर्स मुझे इतना स्ट्रांगली इस जगह से, इन लोगों से ऐसा फील करा रहे थे कि यही तुम्हारी प्रायोरिटी है, यहीं पे अपने ध्यान को पूरी तरीके से लेके आओ, यहीं पे अच्छा सा अच्छा सब कुछ शेयर करो। लेकिन अब 2022, 2022 ये जो जुलाई अभी गया है, इस जुलाई के महीने में जो मेरा बर्थडे मंथ भी था, यहाँ से मेरी मतलब कहीं ना कहीं मुझे एक बहुत स्ट्रॉन्ग गाइडेंस आ रही है कि अपने ध्यान को और अपनी प्रायोरिटी, मतलब वो मुझे कुछ नया दिखा रहे हैं, वो मुझे कुछ नया दिखा रहे हैं कि जहाँ पे मुझे अपने आप को अप, अपने आप को अब केंद्रित करना है, ठीक है, और वहाँ पे अब मेरी ज़्यादा ज़रूरत है। जब मैं आप लोगों से जुड़ी थी तब मुझे वो ये फील कराते थे यूनिवर्स कि यहाँ पे अभी तुम्हारी ज़रूरत है और यहाँ पे अपना फुल मतलब ऑनेस्टी के साथ काम करो, और बहुत अच्छे रिजल्ट आए, बहुत सारे लोग हील हुए, मेरी लाइफ में भी बहुत खुशियाँ आई। बट अब यूनिवर्स, नेचर, एनर्जीज मेरे ध्यान को थोड़ा सा शिफ्ट करके किसी और तरफ केंद्रित कर रही हैं और वहाँ पे मेरी ज़्यादा इस वक्त ज़रूरत है और डेफिनेटली मैं वहाँ पे भी अपना हंड्रेड परसेंट दूंगी एंड I know कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। सो, uh, इसीलिए मैं कम चैनल मैसेज और वीडियोस भी काफ़ी मैंने अभी अपने चैनल पे कम कर दिए हैं पहले के मुकाबले में, क्योंकि हम जो एम्पैथ्स होते हैं हम यूनिवर्स से काफ़ी कनेक्टेड होते हैं और हमें पता होता है कि एनर्जीज़ या यूनिवर्स हमें किस दिशा में ले जाना चाह रहा है। तो अब मुझे, अभी मुझे साफ-साफ समझ आ रहा है कि यूनिवर्स मुझे कौन सी दिशा में लेके जा रहा है।
और I know कि आप में से भी बहुत सारे लोग एम्पैथ्स होंगे और बहुत उनको यूनिवर्स के साथ काफ़ी अलाइंड होंगे और उनको बहुत ईजिली समझ में आता होगा कि परमात्मा उनको किस तरफ़ फ्लो करना चाह रहे हैं, है ना? तो just give your hundred percent जहाँ से भी जुड़ें, जो भी आपके कार्य हैं, उसमें इस तरीके से आप डूब जाएँ कि पूरी तरीके से वही हो जाएँ आप। और मैं बता रही हूँ इस डूबने का जो, जहाँ पे भी परमात्मा आपको फोकस कर रहे हैं, जिस चीज़ में भी आप डूब रहे हो, डेफिनेटली परमात्मा बाहर भी निकाल देंगे आपको, अगर आप पॉजिटिविटी में हो, अगर आप सही जा रहे हो। आप डेफिनेटली उस चीज़ पर फोकस करो, आप डूब जाओ। देखना उस डूबने के प्रोसेस में, उस गहराई में जाने में एक ऐसा लेवल आएगा कि आप बिल्कुल खुद को भूल जाओगे। लेकिन जब आपको परमात्मा वापस लेके आएँगे ना, आप इतना कुछ सीख चुके होंगे, इतना कुछ। विज्ञान भैरव तंत्र में भी है ये एक ऐसा ही कि किसी भगवान शिव ने माता शक्ति से कहा था कि किसी चीज़ में आप ऐसा हो जाओ कि वही बन जाओ, वही वही चीज़ आप बन जाओ। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपको बोला कि समुद्र में जाओ गहराई में, आप गहराई में जा रहे हो, आप गहराई में जा रहे हो समुद्र की, और गहराई में जा रहे हो, और गहराई में जा रहे हो, और एक लेवल ऐसा आया कि आपको खुद को फील होना बंद हो गया और आप फील कर रहे हो कि मैं भी ये समुद्र हूँ। समझ रहे हो? वो जो वो लेवल आ गया ना, वो गहराई का, वहाँ पे आपने बहुत कुछ रिलीज़ कर दिया और वहाँ पे आपने बहुत कुछ सीख लिया। और परमात्मा डेफिनेटली फिर आपको किनारे पर भी ले आएँगे। वो आपको डूबने नहीं देंगे अगर आप सही जा रहे हो तो। वो आपको फिर से किनारे पर ले आएँगे, ठीक है? और जब आप किनारे पर वापस आओगे, बहुत कुछ गलत रिलीज़ हो चुका होगा और बहुत सा क्लैरिटी और ज्ञान आपके पास होगा, ओके? तो इस चीज़ को मैंने पर्सनली अनुभव किया है अपनी इस जर्नी में एंड इसीलिए मैं आपके साथ ये चीज़ शेयर कर पा रही हूँ। जो डीप होंगे वो इस बात को समझ जाएँगे और कोई बात नहीं, जिनको नहीं समझ आ रही उनको आगे चल के समझ आ जाएगी ये बात। बहुत से लोग चैनल मैसेज को लेके इसलिए बहुत इंटरेस्टेड रहते हैं क्योंकि उनको उनके मास्कुलिन के अपडेट्स मिलते रहें। लेकिन मुझे लगता है कि अगर कोई भी व्यक्ति सिर्फ कंटिन्यूसली मैस्कुलिन की बातें करने पे लगा हुआ है चैनल मैसेज में, इसका मतलब है कि वो पर्सन, वो चैनल जो भी कर रहा है, ही ही और she is a completely stuck. वो डिज़ायर का जो 150 का लेवल है वो वहाँ पे कनेक्टेड है और इसीलिए जो एनर्जीज़ है ब्रह्मांड की वो इसी तरीके की उनके साथ कनेक्टेड है और उसी तरीके की गाइडेंस दे रही है। मुझे पर्सनली हर बार सिर्फ मैस्कुलिन के बारे में बात करते रहना पसंद नहीं है। अगर आप मेरे चैनल मैसेज को देखो, मेरे चैनल को विज़िट करो, वहाँ बहुत क्वालिटी वीडियोज़ हैं, सिर्फ एक ही तरीके की बात नहीं हो रही है। और बहुत प्यार से मैं आपको भी यही कहना चाहूँगी कि सिर्फ बहुत ज़्यादा केंद्रित ना रहें मैस्कुलिन के ऊपर, मैस्कुलिन के आपके, आपकी मैस्कुलिन या आपका मैस्कुलिन एनर्जी क्या कर रहा है, ये इस अगर आप इसी चीज़ पे बहुत ज़्यादा रहोगे तो बहुत आप स्टक हो जाओगे। ये जर्नी आपकी अवेकनिंग हुई आपके spiritual connection twin flame connection के थ्रू, वो तो आपका मिरर है, उसके सामने आते ही या उससे बात करते ही या उसको देखते ही आपके अंदर की दबी हुई सारी नेगेटिव या जो ओवर ज़्यादा ही चीज़ें आपके अंदर भरी हुई हैं वो सरफेस पर आएंगी। आपको उनको पहचान के उनको ट्रांसम्यूट करना है या फिर जो कुछ नेगेटिविटी है उसको रिलीज़ करना है। अगर आप ये ना करके सिर्फ उस पर ध्यान केंद्रित करके आ, बस सोचते रहोगे या इंतज़ार में बैठे रहोगे तो फिर ये फिर आप गलत जा रहे हो, समझ रहे हो। तो मैं हर वक्त सिर्फ मैस्कुलिन्स के अपडेट नहीं दे सकती हूँ। अगर ऐसी या कोई एक्सपेक्टेशंस आपकी हैं तो प्लीज़ ऐसी एक्सपेक्टेशंस मुझसे ना लगाएं। देखो, मेरे इस चैनल को जो है ना, मेरी मदर, मेरे बहुत से रिलेटिव्स, मेरे फ्रेंड्स, मेरे गुरु भी देखते हैं, सुनते हैं, बहुत बार मुझे अप्रिशिएट भी करते हैं। और मैं आपको सच बताऊं तो मैं एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करती हूँ जहाँ पे कि मेरी बुआ को दो दो बार जो है पद्म श्री तक रिसीव हो चुका है। एक ऐसी फैमिली से मैं आती हूँ जहाँ पे कि राष्ट्रपति से अवार्ड रिसीव करे जाते हैं। तो अच्छा लगेगा उस घर का बच्चा जो है रात दिन सिर्फ डिज़ायर की बातें करे, नहीं ना? तो इसीलिए जो है मैं बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन, क्वालिटी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करती हूँ इस चैनल पर। No doubt higher energies guide करती हैं ना, I hope कि आप रिस्पेक्ट करते हो। I hope आप ये ना सोचे कि जो मैस्कुलिन्स के अपडेट दिए जा रहे हैं वो तो एनर्जीज गाइड कर रही हैं और जो मैं कुछ और जो इम्पोर्टेंट बता रही हूँ, जो मैं आपको इम्पोर्टेंट बता रही हूँ वो भी एनर्जीज ही मुझे गाइड कर रही हैं आपको बताने के लिए। ओके, सो रिस्पेक्ट करें एनर्जीज़ की एंड रिस्पेक्ट करें मेरी भी। एज ए मेंटर मैं काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे गाइड करने की कोशिश कर रही हूँ। और ये रिस्पेक्ट वाली बात मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि पिछले तीन साल से मैं यहाँ पे as a teacher, as a mentor अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर रही हूँ, उन लोगों को गाइड करने की कोशिश कर रही हूँ। बट फिर भी मैं देखती हूँ कि कुछ दस पंद्रह परसेंट हैं लोग जो बहुत डिसरिस्पेक्टफुल हैं एंड अपना कर्मा नहीं बढ़ाना चाहिए मेरे हिसाब से। पहले ही असेंशन की जर्नी में होता क्या है कि जो आपके बुरे कर्म हैं वो सरफेस पर आते हैं और आपको उन्हीं को रिलीज़ करना है, और अगर आप उनको रिलीज़ कर पाते हो तो आप अपना अच्छा वर्जन बन पाते हो। बट अगर यहीं पे आप ऐसे लोगों को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो जो कि आपको मदद करने की कोशिश कर रहे हैं आपके जीवन में, तो यहाँ पे आपने अपना कर्मा भाई और बढ़ा लिया। तो प्लीज़, चाहे मैं हूँ या कोई और हो, जहाँ से आपको सही गाइडेंस मिलती है उन लोगों के प्रति डिसरिस्पेक्टफुल ना रहें। अगर आपको कुछ पसंद नहीं आता है कोई बात नहीं, आप छोड़ दें, क्या हो गया, है ना। कोई और आपके लिए बना होगा आपको समझाने के लिए, रास्ता दिखाने के लिए। तो ये है। तो हाँ, मैं बार बार वो मैस्कुलिन की एनर्जीज एंड ये ना ऑल उस सब चीज़ों में नहीं फंसा रहना चाहती हूँ। वो तो स्टक टाइप के, अगर कोई बार बार बात कर रहा है, ही और she is completely stuck, इसीलिए वो उसी चीज़ के बारे में बात करे जा रहे हैं। लेवल ऑफ एनर्जी काफ़ी लो है और इस लेवल पे जब कोई होता है नो डाउट उनके साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए होते हैं। क्यों? क्योंकि इसी जगह पे तो फंसे हुए हैं ना लोग, डिज़ायर में ही तो फंसे हुए हैं दुनिया, दुनिया डिज़ायर में ही तो फंसी हुई है ना, उठ नहीं पा रही है। और कई जन्मों तो अगले जन्मों में भी फिर वो ऐसे ही डिज़ायर्स के पीछे भागती रहती है।
तो डिज़ायर असेंशन की जर्नी बहुत प्योर जर्नी है, परमात्मा के करीब पहुँचने की जर्नी है एंड I hope कि लोग इस जर्नी को सीरियसली लें। और नहीं लेंगे सीरियस तो फिर वही बेड़ा गर्क, बीमारियाँ, मेंटल स्ट्रेस और फिर घर में और भी लोग जो हैं फिर उन, वो भी काफ़ी नकारात्मक होने शुरू हो जाते हैं। मतलब घर का माहौल ख़राब या बच्चे बिगड़ रहे हैं, यानी कि घर में जो भी लोग हैं फिर उनके ऊपर भी वो नेगेटिविटी देखने को साफ-साफ मिलती है। तो प्लीज़ खुद को संभालें, ठीक है। डिज़ायर पे स्टक ना रहें। डिज़ायर की एनर्जी जो है 150 की है। ये जर्नी आपको डिज़ायर पे अटके रहने के लिए नहीं मिली है। आपका पर्सन आपकी लाइफ में आया है या आई है आपको मिरर दिखाने के लिए। और अगर आप स्टेप बाय स्टेप खुद पे काम करते चले जाते करते चले जाते हो तो जो है आप धीरे धीरे क्लैरिटी में, प्रकाश में और धीरे धीरे थोड़ा और काम कर लेते हो तो बैलेंस भी होने लगते हो। ठीक, आपके अंदर ही एक इनर यूनियन हो जाता है और आप खुशियों से किसी खुशियों से रहते हो और अच्छे कार्य से जुड़ते हो, समाज में आपका बहुत नाम सम्मान होता है, ठीक है। So take this journey very seriously, इस जर्नी को बहुत सीरियसली लो, स्टक मत रहो, ठीक है। इस जर्नी में आपको जब आप जिस भी लेवल पे हो उस हिसाब से आपको अलग-अलग टीचर्स गुरु मिलेंगे। अगर आप डिज़ायर पे हो तो आपको ऐसे ही लोग मिलेंगे, ऐसे ही मास्टर्स, ऐसे ही गुरु मिलेंगे जो हर वक्त डिज़ायर की बातें करते होंगे। थोड़ा आप और ऊपर उठोगे तो और अच्छे गुरु, फिर थोड़ा, तो कहीं एक जगह अटके भी नहीं रहना है, okay. And so that's it. I hope आप इन सब बातों को बहुत पॉजिटिवली लें, सीरियसली लें, ठीक है। मैंने इस जर्नी को बहुत सीरियसली जिया है, बहुत कुछ एक रीबर्थ के प्रोसेस को एक्सपीरियंस किया, इसीलिए इतना कुछ शेयर कर पाती हूँ इस चैनल पे। सो प्लीज़ पॉजिटिवली लें एंड कहीं ना कहीं आपके अच्छे के लिए ही परमात्मा मुझे यहाँ पे बोलने के लिए कहते हैं, ठीक है। तो कुछ भी पर्सनली ना लें, जो भी मैं कह रही हूँ वो सब आपके अच्छे के लिए ही है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। थोड़ा पहला जो ड्रीम चैनलिंग, ये मुझे कल, जो कल फुल मून था एंड रक्षाबंधन है ना, आज सुबह सात बजे तक भी था। तो मुझे कल रात को एक ड्रीम आया जिसमें मैंने देखा कि बहुत सारे लड़के और लड़कियां हैं, बहुत सारे लड़के और लड़कियां हैं, धूप हो रखी है बहुत ज़्यादा, उनको धूप चुभ रही है, ठीक है, और वो बहुत क्लूलेस हो रखे हैं। मतलब वो कभी इधर भाग रहे हैं, कभी इधर भाग रहे हैं, कभी एक दूसरे से बात कर रहे हैं, मतलब जैसे होता है ना पाथलेस की जैसे भटक गए हों, तो इधर से उधर भाग रहे हैं, इधर से उधर भाग रहे हैं। और मैंने देखा कि मैं ऊपर सीढ़ियों पे हूँ और सीढ़ियों के ऊपर से मतलब बाहर की तरफ देख रही हूँ अपनी गैलरी में जाके कि ये लोग धूप में, मतलब कहीं ना कहीं धूप इनको जला से भी रही है जैसे हीट ना, और साथ में जो है ये क्लूलेस होके इधर से उधर भाग रहे हैं। तो काफ़ी सारे लड़के और लड़कियाँ मैंने देखे, मे बी किसी की एनर्जीज़, मैंने काफ़ी सारे लोगों की एनर्जीज़ पिकअप कर ली है जो कि एक्चुअली में इस जर्नी में थोड़े से पाथलेस हो रखे हैं। एंड I think ये यंग क्राउड है, ठीक है। सो, जो मुझे गाइडेंस आई है वो ये है कि कुछ यंग पीपल्स, लड़के लड़कियाँ काफ़ी सारे नए नए अभी कुछ समय पहले ही इस जर्नी में आए हैं और I think वो कंफ्यूज हो गए हैं, उनको समझ नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली किसको फोकस करे, क्या करे और वो थोड़े से क्लूलेस हो रखे हैं। तो देखो, पहली चीज़ ये है कि बहुत से जो आप इमोशंस फील कर रहे हो, वो आपके सप्रेस्ड दबे हुए पुराने इमोशंस हैं, जो कि बहुत हेवीली सरफेस पर आ रहे हैं। इस एनर्जी को कुछ आपने रिलीज़ करना है नेगेटिविटीज़ को, और जो बहुत ज़्यादा हाई सेक्सुअल एनर्जी है उसको ट्रांसम्यूट करना है। किसी भी कार्य में आप लग जाओ, एक्सरसाइज करो, आ, किसी भी क्रिएटिविटी में कुछ भी आप ऐसा करो जिससे कि वो एनर्जी रूपांतरित होती हो, ठीक है। आप हल्का फील करोगे, ओके, और आपको बहुत बहुत नॉलेज भी देखना बढ़ने लगेगा अचानक से, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो ये मुझे दिखा कि कुछ बहुत सारा यंग क्राउड जो है वो क्लूलेस होके इधर से उधर भाग रहा है और धूप भी काफ़ी उनके ऊपर पड़ रही है, काफ़ी वो हीटेड फील कर रहे हैं। तो ये पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो इस पूरे हफ्ते मुझे कई बार दिखाई दी वो ये कि मुझे तीन से चार बार ये दिखाया यूनिवर्स ने कि जैसे सांप डस रहे हैं, सांप डस रहा है, सांप डस रहा है। कभी किसी लड़की को दिखा रहे हैं कि उसको सांप डस रहा है, फिर कभी कहीं कहीं और। तो मुझे लग रहा है कि यूनिवर्स मुझे ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बहुत से लोगों की को जो सांप रिप्रेजेंट करता है आपके एंसेस्टर्स को, ठीक है, सांप रिप्रेजेंट करता है आपकी सेक्सुअल एनर्जी को। तो मुझे लगता है बहुत सारे लोगों में से ऐसा भी हो सकता है कि उनकी इड उनके ऊपर हावी हो रही है, उनके जो पूर्वज थे उनकी जो एनर्जीज़ हैं दबी हुई डीएनए से जो आता है ना, वो कहीं ना कहीं उनके ऊपर हावी हो रही है। इस टाइम पीरियड में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए, ओके। कई लोग किसी पंडित पंडित से करा लेते हैं, कई लोग खुद ही करते हैं महामृत्युंजय मंत्र का जाप। तो इससे पहले कि सांप आपको पूरा ही डस ले, <laughs> समझ रहे हो ना, तो अपने डीएनए को या तो हील करो या फिर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करो, ओके। ये सेकंड चीज़। तीसरी गाइडेंस जो पिछले चार या पाँच दिन से मुझे इतनी स्ट्रांगली आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, मुझे इतना स्ट्रांगली एनर्जीज गाइड कर रही हैं। और वो गाइडेंस ये है कि मैं बहुत, वो मुझे मतलब ऐसा गाइड कर रहे हैं कि बहुत से लोग जो है ना, जैसे शादीशुदा औरतें या शादीशुदा आदमी जिनकी कि आफ्टर मैरिज जैसे अभी अवेकनिंग हुई तो कई लोग जैसे उनके सप्रेस इमोशन सरफेस पर आ रहे हैं तो वो इतने डूबे पड़े हैं उन सब चीज़ों में, या इस तरीके से उनकी बुद्धि कुबुद्धि हो गई है, या गलत लोगों में वो फंसते चले जा रहे हैं, माया में वो फंस रहे हैं, कई लोगों के घर का हाल, उनके बच्चे बिगड़ रहे हैं। सच बता रही हूँ, मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग गाइडेंस आ रही है इस चीज़ को लेके, और मुझे गाइडेंस आ रही है कि प्लीज़ बताओ ये चीज़ कि इन लोगों को कि जो गजेंद्र मोक्ष का स्तोत्रम है उसका पाठ करें, या तो पाठ करें गजेंद्र मोक्ष का, या तो फिर गजेंद्र मोक्ष को आप सुने।
गजेंद्र मोक्ष स्तोत्रम के क्या फ़ायदे हैं आप यूट्यूब पर चेक कर लेना। जिनकी भी बुद्धि कुबुद्धि हो रखी है, सुबुद्धि होने लगती है। गलत लोगों में अगर आप फंसे हो तो आप उन चीज़ों से निकलने लगते हो। कोई कोर्ट केस या कोई बीमारी इसके अगर है चल रहा है तो वो हटने लगती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं गजेंद्र मोक्ष को सुनने या पढ़ने से अगर आप कहीं पे भी गलत जगह में फंस गए हो या कुछ बीमार हो या कुछ और, डेफिनेटली आप उस चीज़ से बाहर आओगे। इस जर्नी के नाम पे अगर कोई आपको मैनिपुलेट कर रहा है, ठीक है, कोई आपके साथ छल कर रहा है, कोई आपको घुमा रहा है, कोई आपको ठग रहा है, या फिर कोई एनर्जेटिकली आपको कंट्रोल कर रहा है, कोई आपके ऊपर तंत्र मंत्र कर रहा है, आप इस पाठ को करो, विष्णु जी को याद करो, या तो इस पाठ को करो या तो फिर नहीं भी कर सकते तो कम से कम तीन से चार बार सुनो। अपने आप विष्णु जी के जो गण हैं, परमात्मा जो हैं, अपने आप सब ठीक करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ की गाइडेंस मुझे बहुत स्ट्रांगली आ रही है कुछ दिनों से और फाइनली अब मैं आज शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो ज़रूर करना, ज़रूर सुनना। एक और गाइडेंस जो अभी रिकॉर्ड करते करते मेरे को आ रही है यूनिवर्स से, देखो आप जैसे मैं यहाँ पे अच्छी बातें बता रही हूँ, सारी वो चीज़ें बता रही हूँ जो आपके काम की हैं, फिर भी जिन लोगों के अंदर काफ़ी नेगेटिविटी स्टोर होगी, उनके ऑरा से काफ़ी कुछ नेगेटिव कनेक्ट हो रखा है, वो ये सुनते सुनते बहुत चिढ़ रहे होंगे या इरिटेट फील कर रहे होंगे। तो ऐसे आती है अंदर की नेगेटिविटी सरफेस पर। तो यहाँ पे आप इस नेगेटिविटी को पहचानें कि ये तो इंसान मुझे अच्छी बात बता रहा है, और ऐसे ही कई बार आपके माँ बाप भी करते होंगे, वो आपके भले के लिए अच्छी बातें बोलते होंगे, लेकिन आपको इरिटेशन महसूस होती होगी, चिड़चिड़ाहट, नेगेटिविटी। तो ये जो अंदर नेगेटिविटी है इसको रिलीज़ करना है। ऐसी ही तो आती है नेगेटिविटी सरफेस पर, और आपने एक ऑब्जर्वर बन के उसको देखना है और उसको रिलीज़ करना है, ठीक है। तो ये भी है जो मुझे गाइडेंस आई अभी अभी। लास्ट, ज़्यादातर लोग जो इस अवेकनिंग प्रोसेस में हैं उनके राहु की महादशा चल रही है। Rahu is a planet of illusion, भ्रम, माया, fear, anxiety, sadness, low vibrational energies को रिप्रेजेंट करता है, अनफुलफिल्ड डिज़ायर्स को रिप्रेजेंट करता है। आपके दिमाग का वो सेक्शन एक्टिव हो जाता है जहाँ पे फियर्स या लो वाइब्रेशनल चीज़ें भरी हुई हैं, प्लस अनफुलफिल्ड डिज़ायर्स भरी हुई हैं, वो सेक्शन आपके दिमाग का एक्टिव हो जाता है। तो वो समय जब भी आपका चल रहा है, राहु का टाइम पीरियड, चाहे वो लंबे अरसे के लिए है चाहे थोड़े बहुत समय के लिए है, इस टाइम पीरियड में आपको लोग भी वैसे ही मिलेंगे भटकाने वाले, जो खुद फियर में होंगे, जो खुद अनफुलफिल्ड होंगे, जो खुद बड़े सेक्सुअल, ओवर सेक्सुअल होंगे, ऐसे ही लोग आपको मिलेंगे, ठीक है। तो कहीं इनके साथ रह के आप अपने इस समय को ख़राब ना कर दें।
क्या करना है आपको? राहु केतु को लेके मैंने काफ़ी कुछ गाइड किया हुआ है। आपने केतु की तरफ फोकस करना है। राहु आपका हेड है, आपका माइंड है, केतु आपके नीचे की बॉडी है, आपके पैर हैं। तो डेली डेढ़ से दो घंटे कम से कम राहु वाले लोगों, एक डेढ़ से दो घंटे, सुबह एक घंटे, रात को एक घंटे आपने चलना है, अपने केतु को चलाना है। और जब आपने केतु को चलाना है तो उस वक्त आपने फ़ोन यूज़ नहीं करना है बिल्कुल भी। मतलब जब आप अपने पैरों को चलाओगे हर रोज़ दो घंटे, तो आपके दिमाग में जो दुनिया भर के उटपटांग थॉट्स चल रहे हैं काफ़ी कम हो जाएँगे, क्योंकि राहु को सिर्फ केतु बैलेंस करता है। तो जब आप अपने पैरों को चलाओगे इतना ज़्यादा डेली के डेली दो घंटे, तो उस दौरान फ़ोन नहीं यूज़ करना, बिकॉज़ ये जो फ़ोन है, सोशल मीडिया है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, चाहे आपका मोबाइल, ये सब राहु है, ठीक है। तो उस वक्त आपने राहु को घर में छोड़ देना है और आपने अकेले में आइसोलेट होके केतु की एनर्जी के साथ चलना है, अकेले रहना है, कोई दोस्त भी नहीं। और आप देखना डेली अगर आप दो घंटे अकेले में वॉक कर रहे हो ना, पैरों को चला रहे हो, आइसोलेट हो अकेले में, आप देखना जो बुद्धि गलत डायरेक्शन में जा रही थी ना, अपने आप सही जगह पर आने लगेगी, अपने आप आपको चीज़ें क्लियर होनी शुरू हो जाएंगी। तो ये भी थी एक गाइडेंस, ठीक है। तो काफ़ी कुछ शेयर कर दिया मैंने यहाँ पे। एंड I know कि आप लोगों को बहुत रहता है कि masculine masculine masculine, but sorry sorry sorry, मैं सिर्फ वहीं की बातें नहीं कर सकती हूँ। मुझे भगवान ने असेंड इसलिए नहीं किया कि मैं हमेशा 150 के लेवल की बातें करती रहूँ। ये सारी चीज़ें जो हैं आपके परिवार, आपकी हेल्थ, आपके जीवन के लिए इम्पॉर्टेंट है और इसी चीज़ को लेके मुझे गाइडेंस आ रही है और वही सारा कुछ मैं शेयर कर रही हूँ। Thank you so much, God bless you all, bye bye.